नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर सम्यक धवन। आप देख रहे हैं Kayakalp Global का YouTube channel. This is the only YouTube channel dedicated to providing vitiligo information in the entire world. इससे ज़्यादा सब्सक्राइबर safed daag की इन्फॉर्मेशन के बारे में एक पर्टिकुलर चैनल पे और किसी चैनल में नहीं है। आज जो वीडियो आपके लिए मैं लेके आया हूँ वो है कि कौन सी दो ऐसी सब्जियां हैं जिनको खाने से होगा आपका safed daag कम। ये वीडियो को आप एंड तक मेरे साथ देखेंगे क्योंकि मैं कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक आपके लिए लेके आया हूँ जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि आखिर इन दो सब्जियों का रोल है भी नहीं safed daag के इलाज में, और यदि है तो आपको कितना इंपॉर्टेंस इसको देना चाहिए, और अगर रोल नहीं है तो क्यों इसके ऊपर इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नेट पे है और यूट्यूब पे है, और एक safed daag की रोगी को यानी कि vitiligo, ल्यूकोडर्मा या वाइट स्पॉट के पेशेंट को इस रास्ते पे चलना चाहिए या नहीं। Hi guys, let's talk about दो ऐसी सब्जियां जो safed daag को कम कर सकती हैं। गाइस, बिना किसी टाइम को वेस्ट किए बात करते हैं। सबसे पहली ऐसी सब्जी जो safed daag को कम कर सकती है वो है पालक। और मैं आपको बताऊंगा साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन के साथ, बायोकेमिकल पाथवे के साथ कि क्यों ये सब्जी ज़रूरी है और क्यों इस सब्जी को खाने से आपके safed daag में आपको मदद मिल सकती है। नंबर वन रीज़न ये है कि vitiligo की मैनेजमेंट में जब आप किसी डॉक्टर से vitiligo का ट्रीटमेंट लेते हैं तो देखा जाता है कि काफ़ी बार हमारे देश में स्पेशली फीमेल्स में अनीमिया पाया जाता है। अनीमिया का मतलब है कि खून की कमी होती है और आयरन या हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन कम होता है। अब हीमोग्लोबिन को बढ़ाने से ट्रीटमेंट में मदद मिलती है। जिन लोगों का हमने देखा है हीमोग्लोबिन 11 या 12 से ऊपर होता है उनकी रिकवरी बेटर आती है कंपेयर टू जिन लोगों में अनीमिया होता है, जिन लोगों में खून की कमी होती है। इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ आयरन सप्लीमेंटेशन। अब आयरन सप्लीमेंट लेने की क्या ज़रूरत है जब हमारे ही आसपास, हमारी किचन में, हमारे एनवायरनमेंट में हमें पालक मिल सकता है, ग्रीन लीफी Vegetables मिल सकती हैं, सेब जैसे बढ़िया फ्रूट्स मिल सकते हैं जिसमें कि अधिक मात्रा में मिलता है आयरन। तो यदि हम सब्जी खाएं पालक की और उससे हमें मिले अधिक मात्रा में आयरन, तो हम अपने हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ा सकते हैं और इससे हमारे vitiligo मैनेजमेंट में सुधार हो सकता है। सिर्फ आयरन ही एक ऐसी चीज़ नहीं है जो पालक में मिलती है। पालक में आपको मिलती हैं anti inflammatory and antioxidant properties. पालक में और भी बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स, विटामिन्स मिलते हैं। विटामिन ए मिलता है, विटामिन के मिलता है। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं हमारे vitiligo treatment में। ये तो हुई पहली सब्जी जो मैंने आपको बताई। अब मैं आपको बताऊंगा सेकंड सब्जी जिसका रोल है vitiligo treatment में, और एंड में मैं ये भी बताऊंगा कि ये कितनी इंपॉर्टेंट है, तो आपने एंड तक ये वीडियो मेरे साथ देखनी है। गाइस, अगर यहाँ तक ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो मैं चाहूँगा कि आप एक लाइक करें। इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आती है तो चैनल को आप सब्सक्राइब करें अगर पहली बार आप इस चैनल पे आए हैं। सेकंड वेजिटेबल जिसका कुछ रोल है vitiligo treatment में वो है गाजर की सब्जी। गाइस, आप गाजर की सब्जी को किसी भी तरह से अपने घर में बनवा लें, या तो आप मिक्स वेजिटेबल बना लें, गाजर, मटर, आलू, ऐसी सब्जी खा लें। या फिर अगर आपको सब्जी के फॉर्म में गाजर नहीं पसंद है तो आप सूप के फॉर्म में ले सकते हैं, सलाद के फॉर्म में ले सकते हैं, वो भी नहीं पसंद तो आप जूस बना के पी लो। कहने का मतलब यह है कि आप गाजर किसी तरीके से अगर हफ्ते में दो बार अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट कर लेते हैं तो गाजर का क्या रोल है, इसमें मिलता है very high amount of carotenoids. अब कैरोटिनॉइड्स क्या होते हैं? बीटा कैरोटीन, कैरोटिनॉइड्स, ये कुछ ऐसे सब्सटेंसेस हैं नेचर में, प्लांट्स में, जो कि कलर प्रोड्यूस करते हैं, कलर फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। इसी के साथ साथ गाजर में मिलता है high amount of vitamin A. तो गाजर में मिलने वाला विटामिन ए, बीटा कैरोटिनॉइड्स, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो vitiligo पेशेंट्स को मदद कर सकती हैं, not only because of their colour formation properties but also because of their anti inflammatory and antioxidant properties. तो ये तो थी दो ऐसी सब्जियां जो मैंने आपको बताई जिसका कि कुछ कितने परसेंट रोल है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन कुछ रोल है safed daag की मैनेजमेंट में। गाइज इसी के साथ साथ मैं ये भी समझता हूँ कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो चांसेस हैं कि आपको vitiligo है एंड आप कॉन्टम्पलेट कर रहे हैं कि मुझे ट्रीटमेंट लेना चाहिए कि नहीं, या जो मेरा ट्रीटमेंट चल रहा है वो अच्छा चल रहा है कि नहीं, या आप डाउटफुल हैं कि vitiligo का ट्रीटमेंट पॉसिबल है भी कि नहीं। तो मैं आपको स्क्रीन पे कुछ बिफोर एंड आफ्टर्स दिखाना चाहूँगा। ये कुछ ऐसे पेशेंट हैं जिन्होंने Kayakalp Global से ऑनलाइन ट्रीटमेंट लिया था for about six months to one year and ये इनकी बिफोर एंड आफ्टर की फोटोग्राफ्स हैं। आप नोटिस करेंगे इन फोटोज़ में जो कलर फॉर्मेशन हुआ है it is exactly matching. आप नोटिस करेंगे कि जो बीमारी है वो उसका रंग तो बना ही है, साथ ही साथ उसका जो बढ़ना भी है वो भी रुक गया है। तो मैं अपने सभी व्यूअर्स को ये एडवाइस करना चाहूँगा कि आप कहीं से भी ट्रीटमेंट लें, आई आई डोंट माइंड, आप कहीं से भी ट्रीटमेंट लें, एज लॉन्ग एज जब ट्रीटमेंट शुरू किया था और अब चार से छः महीने बाद अगर आपने अपने डॉक्टर को बताया था, मैं यहाँ पे एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, अगर आपने अपने ट्रीटिंग डॉक्टर को बताया था कि सर मैम मेरा safed daag बढ़ रहा है और उसके बावजूद भी वो छः महीने बाद या चार महीने बाद भी बढ़ रहा है, देन आई एम सॉरी, आपको डॉक्टर चेंज कर लेना चाहिए। मैं फिर से बोलता हूँ, अगर आपने ट्रीटमेंट शुरू करते टाइम डॉक्टर को बताया था कि मेरा safed daag बढ़ रहा है और उसके चार महीने बाद भी आपका safed daag बढ़ रहा है, then it is not a good treatment. I I I have no animosity against anyone on uh, on YouTube, but if you are taking treatment from anywhere and they are not able to control the spreading of your disease in three to six months, especially जब आपने उनको बोला डे वन पे, डे वन पे नहीं बोला, दैट्स अ डिफरेंट थिंग. आपने डे थर्टी पे बोला, डे सिक्सटी पे बोला, you know तीन महीने बाद बोला कि मेरे को नया दाग आया है, वो नहीं, शुरू वाले दिन ही आपका बढ़ रहा था और आपने उनको बोला फिर भी नहीं रुका, ट्रीटमेंट को चेंज करने के बारे में आज ही सोचें। तो मैंने आपको कुछ बिफोर एंड आफ्टर की फ़ोटोज़ दिखाई आपकी रेफरेंस के लिए, ताकि कल को जब आप मन बनाओ ट्रीटमेंट लेने का, हो सकता है आज आपका मूड नहीं है, कल को आप जब सोचो कि safed daag ka ilaj है भी कि नहीं है, ये फोटोज़ ये वीडियो आपको याद रहे, आप इसको रिकॉल करें कि yes, treatment is definitely possible, vitiligo is a manageable disorder, it is a reversible disorder and Kayakalp Global provides a very good online ecosystem of treatment. But apart from that, चलो वापस बात करते हैं। मैं आपको एक और सब्जी ऐसी बताता हूँ जिससे कि बोनस सब्जी, जिससे आपको vitiligo में मदद मिल सकती है, वो है चकुंदर, बीट रूट। एंड आप नोटिस करेंगे कि जो भी मैंने आपको सब्जी बताई है उन सब में एक कॉमन बात है, they are very dark in colour. इनका जो पिगमेंट है, चाहे वो पालक हो डार्क ग्रीन है ना, चुकंदर हो डार्क रेड मजेंटा, चाहे वो गाजर हो डीप ऑरेंज, ये कुछ ऐसे कलर्स हैं, इससे ये पता चलता है कि ये कलर फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। उन सब्जियों के अंदर ही कैरोटिनॉइड्स हैं जो कलर फॉर्मेशन में हेल्प कर रहे हैं। एक और सब्जी की अगर मैं बात करूं, बेल पेपर्स, Capsicum, अगर आप अपनी सब्जी में खाते हैं, शिमला मिर्च जिसे हम कहते हैं हिंदी में, तो यदि आप एक मिक्स वेज बना लें शिमला मिर्च का, गाजर का, चुकंदर का, पा, पालक तो उसमें नहीं आएगा, लेकिन अगर आप ये चीज़ें ऐड कर लेते हैं हफ्ते में दो तीन बार ये सब्जी आप खा लेते हैं, तो आई आई बिलीव कि आपका जो vitamin A, vitamin K, vitamin D, micronutrients, beta carotenoids, alpha carotenoids, ये सारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं ये पूरी हो जाएंगी। आपको एंटी इन्फ्लेमेटरी बेनिफिट्स मिलेंगे, एंटीऑक्सीडेंट बेनिफिट्स मिलेंगे, कलर फॉर्मेशन बेनिफिट्स मिलेंगे। तो डेफिनेटली इनका गाइस रोल तो है ना। Coming back to the last part of the video कि इनका रोल क्या है, कितनी सिंसियरली हमें ये चीज़ें फॉलो करनी चाहिए जो सर बता रहे हैं वीडियो में, तो I would suggest five to ten percent role है इसका। There is no deep study, there is no meta analysis that has been done so far कि ये जो सब्जियां मैंने बताई हैं इनको रोज़ खा लेने से safed daag ठीक हो जाएगा। देखिए ऐसा नहीं है। These are supplemental things, these are you know additional things कि आपको ऑन गोइंग treatment के साथ साथ ये चीज़ें करनी चाहिए, बट इन पे 95% एनर्जी अपनी ना लगाएं। आपका 95% फोकस इसी पे होना चाहिए कि मैं अच्छा treatment लूँ, अच्छी जगह से treatment लूँ, Uh, मेरा रंग जो बन रहा है वो मैचिंग बने, कोई साइड इफ़ेक्ट्स मेरे को ना आए और बढ़ना रुक जाए, राइट। अगर मान लो आज यहाँ पे है मुझे safed daag और ख़तरा है कि मेरे चेहरे पे आ सकता है, तो मैं ये गलती ना करूँ कि मैं किसी गलत जगह चले जाऊँ और फिर मेरा एक साल ख़राब हो जाए और बीमारी मेरे होंठ पे आ जाए, बीमारी मेरे नाक पे आ जाए, प्राइवेट पार्ट्स पे आ जाए लड़कों की, और फिर उसके बाद उसको ठीक करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। बहुत सारे मैरिजेबल एज ग्रुप में मेल एंड फीमेल आते हैं ओपीडी में एंड दे रिग्रेट कि हमने किसी गलत जगह से treatment शुरू किया और अब देखो हमारे प्राइवेट पार्ट पे safed daag आ गए, अब तो हमारी शादी में प्रॉब्लम आ रही है। मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, there is always that one person in the YouTube comment section जो आके बोलेगा कि डरा डरा के दवाई दे रहे हैं। This is information that I am sharing with you. मैं नहीं कह रहा कि आप मुझसे इलाज लो, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये हो सकता है यदि बीमारी को बढ़ने से ना रोका जाए सही समय पर तो वो कुछ ऐसे पार्ट्स पे आ सकती है जहाँ पे ठीक करना डॉक्टर्स के लिए मुश्किल हो जाता है, इसलिए timely treatment is advisable. Guys ये थी आज की वीडियो। मैंने आपको तीन चार सब्जियों के बारे में बताया, मैंने आपको बताया कि इनका रोल सिर्फ पाँच दस परसेंट है, आप प्लीज़ इस पर बहुत ज़्यादा फोकस ना करें। ये ना कि ऐसा ना हो कि यार मैंने यही सब्जी नहीं खाई इसलिए मेरे को safed daag हुआ, ऐसा नहीं है, ठीक है। मैंने आपको बिफोर आफ्टर की फ़ोटोग्राफ्स दिखाई, मैंने आपको treatment की गाइडलाइंस समझाई। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो। शॉर्ट एंड ब्रीफ वीडियो थी, पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक ज़रूर करें एंड आपका भी कुछ एक्सपीरियंस रहा है vegetables के साथ तो कमेंट सेक्शन में शेयर करें ताकि बाकी लोग भी आपके एक्सपीरियंस से कुछ सीख सकें। धन्यवाद।